Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश pension की तीसरी किस्त कब आएगी और अब की बार किस्त का चार हज़ार पाँच सौ रुपये, चार हज़ार पाँच सौ रुपये तीन महीने का मिलने की उम्मीद है या नहीं, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। जी हाँ, अगर आप उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मिलने वाली pension, विधवा, वृद्धावस्था और दिव्यांग pension लेते हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की तीसरी किस्त कब आएगी वह भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं और पैंतालीस सौ रुपये आएगी या तीन हज़ार आएगी वह भी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए दोस्तों, कोई सा भी राज्य हो जो आपको pension देता है उसमें कुछ अंशदान केंद्र सरकार का होता है और कुछ अंशदान राज्य सरकार का होता है और दोनों ही मिलाकर के आपको pension देते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्य में केंद्र सरकार का अंशदान दो सौ रुपये है और जो फ़िलहाल आपको एक हज़ार रुपये महीना का pension मिल रहा है उसमें आठ सौ रुपये उत्तर प्रदेश सरकार का अंशदान है, तभी मिलाकर के आपको एक हज़ार रुपये महीना दिया जाता है। अगर आप किसी भी राज्य में pension लेते हैं तो उसमें कंट्रीब्यूशन केंद्र सरकार का भी होता है और राज्य सरकार का भी होता है। जैसे उत्तर प्रदेश में दो सौ रुपये pension के जो केंद्र सरकार देती है और बाकी का आठ सौ रुपये राज्य सरकार देती है और तभी मिलाकर के आपको एक हज़ार रुपये महीना का pension मिलता है। और जो व्यक्ति अस्सी साल से ऊपर का है उन्हें केंद्र सरकार की तरफ से पाँच सौ रुपये का अंशदान मिलता है उत्तर प्रदेश में। यानी कि जो अस्सी साल से ऊपर के वृद्धजन हैं, वृद्धावस्था pension का लाभ लेते हैं, उन्हें केंद्र सरकार की तरफ से पाँच सौ रुपये का अंशदान दिया जाता है और पाँच सौ रुपये का अंशदान इसमें मिला करके राज्य सरकार का दिया जाता है, तब जाकर आपको एक हज़ार रुपये महीना की pension दी जाती है। चालू वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की तरफ से दो किस्त जारी की गई हैं, जिसमें pension लाभार्थियों को pension दिया गया है। जो दिव्यांग, विधवा और की किस्त है वह पहले ही जारी कर दी गई थी और दूसरी किस्त वृद्धावस्था pension की है जो दूसरी किस्त भी जारी कर दी है और इन pension लाभार्थियों के खाते में pension का पैसा आना शुरू हो गया है और उन्हें pension खाते में भेजा जा रहा है जो pension आधार कार्ड से जुड़ी हुई है। यानी कि जो दो किस्त जारी की गई हैं विधवा, वृद्धा और दिव्यांग pension लाभार्थियों की, उसमें दिव्यांग और विधवा pension लाभार्थियों की किस्त पहले ही जारी कर दी गई थी और वृद्धावस्था pension की दूसरी किस्त जारी कर दी गई है, लेकिन किस्त का पैसा उन्हीं खातों में जा रहा है जो खाते आधार कार्ड से जुड़े हुए हैं।
अब आपको तीसरी किस्त मिलने का इंतज़ार है और मीडिया रिपोर्ट से जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार अब की बार उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से आपको एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके पंद्रह सौ रुपये का pension दिया जा सकता है और यह pension आपको तीन महीने का पैंतालीस सौ रुपये मिलेगा अगर pension को बढ़ाया गया। तो उम्मीद है कि दिसंबर के महीने में आपको जो pension की तीसरी किस्त मिलने वाली है वह चार हज़ार पाँच सौ रुपये मिलने वाली है, क्योंकि जो पंद्रह सौ रुपये महीना की pension देने का प्रस्ताव है वह तैयार किया जा रहा है और जल्दी इसे राज्य सरकार के सामने पेश किया जाएगा। तो साथियों, दिसंबर के महीने में आपको पैंतालीस सौ रुपये की मिलने की उम्मीद है pension का, क्योंकि दिसंबर के महीने में तीसरी किस्त का पैसा जारी किया जाएगा। तो यही थी जानकारी। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।